पूरी तरह से तैयार है जी हां फाजर का ट्रेलर रिलीज हो गया है और ट्रेलर ने वाकई रॉंक्टे खड़े कर दिये हैं ये इस फिल्म का इंतिजार काफी सबे से हो रहा था और फिल्म गंटन्ड डिवस के मौके पर 25 जनवरी को सिनिमा घरों में दस तक देने जा रही है फिल्म के गाने और टीजर ने लोगों के बीच जबर्दस प्रेज बनाये हुआ है वहीं अब दर्शकों के इस उत्साक और बढ़ाने के लिए फिल्म का दमदार ट्रेलर भी रिलीज कर दिया गया है ट्रेलर में रितिक रोशन, दिपिका पादिकोन, अनिल कपूर और करन सिंग ग्रोवर वायू सेना अधिकारी बन देश भक्ती के जजबे में डूबे नज़र आ रही है ट्रेलर के शिरुवात रितिक रोशन की आवाद से होती है जिसमें वो कह रहे है कि फाइटर वो नहीं है जो लक्षे को प्राप्त करता है बलकि फाइटर वो है जो अपने दुश्मनों को ठोग देता है अनिल कपूर बत और कफ्तान चर्वशेष्ट वाई उसेना अधिकारी के एक टीम तयार करते हैं जिसमें रितिक दिपिका आव करन शामिल है फिर पुलवामा बंबलास्ट के बाद सभी फाइटर जंग के लिए तयार होते हैं और जान की बाजी लगाती नज़र आती है इस जानी भी देनी होगी छेलर में रितिक और दिपिका आदेश की खाते लड़ते हुए नज़र आए और उनका दमदार एक्शन अफ्तार भी देखा दो जर्सों के बीच जजबे को जगाने के लिए काफी है फाइटर में पहली बाद रितिक रोशन और दिपिका पदिकोन स् मिनी का किर्दान इभा रही है इन दोनों सूपरस्टार के अलावा फिल्म में अनिल कपूर भी में तुपूर भूमिका में है जो ग्रूप कैप्टन राकेश जेसिंग और फर्रॉकी के किर्दान में नज़र आएंगे फाइटर का निर्मान वाइकाउम अठारा स्टूडि है फाइटर मेरते का अनिल दिपका के अलावा साहिक मिकाउं में करन सिंग ग्रोबर रक्षव अबरॉय सजिदा शेक तलत अजीज और अन्य सहीत एक शांदार स्टार कास्ट है विचान शेकर की जोड़ी फिल्म के लिए गानी और मुल्स को तयार कर रही है हवाई एक्षि फिल्म 25 जन्वरी 2014 को सिनिमा घरों में रूलीज होने के लिए दयार है तो उमीद है कि आप सब इस फिल्म के रूलीज होने का बेस सब्रीज से दजार कर रही होंगे क्योंकि फिल्म देश भक्ति की फामना से पूरी तरह से भरी हुई है